तो गाइस मैं हूं लोकेश और home and kitchen with Lokesh में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में मैं लेके आया हूं आप लोगों की सेहत का ध्यान रखने के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट। आप लोग आपकी सेहत का ध्यान कैसे रखते हैं? अच्छा खा के, कम ऑयल का या फिर विदाउट ऑयल का खा के। अगर मतलब जैसे बाहर का अगर हम कुछ भी तला भुना हम खाते हैं तो मैक्सिमम चांसेस के अंदर काफ़ी हाई ऑयल वाला प्रोडक्ट आपको खाने को मिलता है, ठीक है। तो आप कोशिश ये करते हैं हम घर का बनाएं। घर का भी अगर बनाएंगे तला भुना तो भैया तेल तो वैसे ही आपके पेट में जा रहा है, तो उस चीज़ को इग्नोर मारने के लिए, उस चीज़ को हटाने के लिए आपको एक ऐसा प्रोडक्ट चाहिए जिसके अंदर आप विदाउट ऑयल या फिर कम ऑयल के अंदर कुकिंग कर सकें, ठीक है। ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है? अगर मैं बात कहूँ कि भैया अगर आप एक air fryer परचेज़ कर लीजिए तो उस air fryer को परचेज़ करने के बाद में आप ये मान सकते हैं कि जो भी आप कुकिंग करेंगे वो 80% लेस ऑयल के अंदर उस air fryer के अंदर कुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छा डिसीजन हो सकता है अगर आप अपनी सेहत का ध्यान रखते हुए अगर एक air fryer परचेज करते हैं तो। अब आप कहेंगे सर आप बात कर रहे हैं air fryer की, तो एक अच्छा सा air fryer बताइए जो कि हमारी बजट में आ सके। आपका बजट अगर चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये की रेट में है तो ये प्रोडक्ट आपके लिए बहुत ही शानदार हो सकता है, because इस रेट के अंदर आपको कोई भी अच्छा air fryer नहीं मिलने वाला है। ये air fryer मैं आपको बता दूं आठ हज़ार एम आर पी के साथ में आता है, एट थाउजेंड एम आर पी के साथ में आता है और अभी की डेट में इसके अंदर आपको फिफ्टी परसेंट लेस मिल जाता है। लिमिटेड टाइम डील है ये, तो मतलब ये मान के चलिए तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के अंदर ये air fryer आपको मिल जाता है। तो तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे या चार हज़ार रुपये की रेट के अंदर कुछ भी बुरा नहीं है। air fryer एक बहुत अच्छे ब्रांड का जो कि आपको वन ईयर वारंटी के साथ में मिलता है, ठीक है। साथ ही साथ मैं बता दूं यहाँ पर जिसकी कैपेसिटी दे रखी है वो फोर लीटर कैपेसिटी भी इसके अंदर मेंशन है। बहुत सारे फीचर्स हैं इसकी। अब क्या खास है, ये क्यों आपके लिए वैल्यू टू मनी हो सकता है, इन सब चीज़ों की जानकारी इस वीडियो के अंत तक आपको हो जाने वाली है। तो प्लीज़ इस वीडियो के अंत तक मेरे साथ में बने रहिए। तो शुरुआत करते हैं आपके सामने इस air fryer को लाकर, ठीक है। इसकी अनबॉक्सिंग मैंने पहले ही कर दी थी। तो यहाँ पर है मेरे पास में kent का ये air fryer, ठीक है। जो मॉडल का नेम है वो है Kent classic hot air fryer, ठीक है। फोर लीटर कैपेसिटी जैसा मैंने आपको बताया उसके अंदर ये air fryer आपको मिलता है। बहुत ही प्यारा सा ब्लैक कलर आपको यहाँ पर मिल जाता है। लुकिंग इसकी बहुत ही प्यारी है। साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया वन ईयर वारंटी के साथ में यहाँ पर आपको ऑन साइट सर्विस भी मिलने वाली है। तो ये आपको वन थ्री जीरो जीरो मतलब तेरह सौ वाट के अंदर ये air fryer आपको मिल जाता है। साथ ही साथ इस fry कर सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं, बेक कर सकते हैं, roast कर सकते हैं, साथ ही साथ स्टीम भी कर सकते हैं। एट्टी परसेंट लेस ऑयल के अंदर आप कुकिंग कर सकते हैं। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट हो सकता है ये आपके लिए। इसके अंदर यहाँ पर आपको जो नॉब मिलती है, इस नॉब से आप आराम से बहुत अच्छी तरीके से जो है आप जो है टाइमिंग अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। साथ ही साथ ऊपर की तरफ आपको जो है टेम्परेचर सेटिंग जो कि यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है टेम्परेचर सेटिंग्स का जीरो से टू हंड्रेड तक का वो यहाँ पर आपको दे दिया जाता है। कैपेसिटी दे रखी है यहाँ पर आपको फोर लीटर कैपेसिटी यहाँ पर आपको मिल जाती है। साथ ही साथ ये बहुत अच्छी जो है आपको अप्रोक्स ये मान के चलिए बिल्कुल एक्यूरेट कैपेसिटी यहाँ पर मिलने वाली है।
साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक जो है एक स्ट्रेनर भी मिल जाती है कुछ इस टाइप की, ठीक है। अगर एक्सेस ऑयल आपके इस कंटेनर के अंदर आ जाता है तो ये इजीली जो है नीचे की तरफ बैठ जाने वाला है, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। मतलब लो ऑयल या विदाउट ऑयल के अंदर बहुत अच्छी कुकिंग हो जाने वाली है। ओवरऑल प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पैसा वसूल करने वाला प्रोडक्ट है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ यहाँ पर काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें जो है इसके अंदर मेंशन की गई है। जैसे मैंने आपको जैसे बताया up to eighty percent less oil consumption जो मैं आपको बता चुका, vapour steam for crisp frying, इसका भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। रैपिड हीटिंग जो इस प्रोडक्ट के अंदर है। साथ ही साथ थर्टी मिनट मिनट्स का जो है टाइमर आपको ऑटो कट ऑफ के साथ में यहाँ पर मिल जाता है। अब यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन है, जैसे adjustable range of temperature zero to two hundred, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका। अगर हम बात करें इस प्रोडक्ट के डायमेंशंस की, ठीक है, तो क्या डायमेंशंस जो है इस प्रोडक्ट की रहने वाली है वो मैं आपको बता देता हूँ। कि जो लेंथ है वो लेंथ है इसकी 35.5 सेंटीमीटर, यहाँ तक बैक साइड से लगाकर यहाँ तक इसकी जो लेंथ है वो है 35.5 सेंटीमीटर। अगर इसकी विड्थ की बात की जाए, अगर इसकी चौड़ाई की बात की जाए तो वो है 26.6 सेंटीमीटर। ये जो इसकी चौड़ाई है 26.6 सेंटीमीटर है। साथ ही साथ अगर इसकी हाइट की बात की जाए तो ये है इसकी 31.5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब अगर वेट की बात करें तो मतलब ऐसा कोई ज़्यादा हैवी प्रोडक्ट नहीं है, ये 4 केजी के अराउंड इसका जो वेट है वो निकल जाता है। ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आप डेली यूज़ के अंदर, आपके घर के अंदर छोटे बच्चे हैं, आपको फ्रेंच फ्राइज़ के लिए, समोसा के लिए या फिर ऐसी bakeing से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें हैं, roast से रिलेटेड या grilling से रिलेटेड काफ़ी सारे रेसिपीज़ आप इसके अंदर बना सकते हैं। आप आपने या फिर आपके बच्चों की खुशियों के लिए ये प्रोडक्ट इजीली खरीद सकते हैं। बहुत अच्छा प्रोडक्ट हो सकता है। आपकी सेहत और आपके बच्चों की, आपके अपनों की सेहत का ध्यान रखने के लिए काफ़ी बेटर प्रोडक्ट हो सकता है। इस टाइप की वीडियोस मैं जनरली लेके आता रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिए। साथ ही साथ जो है इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।